आज का जो हमारा टॉपिक है वो है रिंग, ठीक है। तो रिंग के बारे में हम देखते हैं क्या होता है रिंग। तो अगर क्या कहते हैं हमने कोई नॉन एम्प्टी सेट लिया है, ठीक है, let R be a non empty set, ठीक है, आर क्या लिए रिंग लिया हमने, तो उसमें क्या होगा कि अगर ए बी सी बिलोंग कर रहा है किसमें, आर में, ठीक है, इसमें बिलोंग कर रहा है, तो दो ऑपरेशन जो बाइनरी ऑपरेशन हम लेते हैं एडिशन और मल्टीप्लिकेशन, रिंग कहलाएगा उनके रिस्पेक्ट में। रिंग तब कहलाएगा जब इसमें क्या होंगे, तीन सेटिस्फाई होंगे, ठीक है। पहला एडिशन के रिस्पेक्ट में दिया है, दूसरा मल्टीप्लिकेशन के रिस्पेक्ट में बता रही हूँ, ओके। तो एडिशन के रिस्पेक्ट में क्या होता है कि आर वन क्या होना चाहिए, एबिलियन होना चाहिए। अब जैसे ग्रुप में पढ़ा है आपने R one R G one G two G three G four G five, वैसे इसके लिए भी R one R two R three R four R five, ठीक है। अब पहला है closure means A plus B belongs to R, identity means अब प्लस के लिए क्या होता है जीरो, है ना, एडिशन के क्या होता है जीरो होता है आइडेंटिटी। इन्वर्स में क्या होता है माइनस ए होता है। अगर यहीं पे मल्टीप्लिकेशन के रिस्पेक्ट में इन्वर्स होता है तो उसके लिए क्या हो जाता है ए डैश, है ना, तो इन्वर्स हो गया। फिर associative property means A plus B plus C अगर इस तरह से फॉर्म है तो वो A plus B plus C इस तरह से फॉर्म होंगे, और ए बी सी क्या होंगे, रिंग में बिलोंग करने चाहिए। नेक्स्ट कम्यूटेटिव है means A plus B equal to B plus A, ठीक है। इसी के साथ मल्टीप्लिकेशन में क्या होना है, सेमी ग्रुप होना चाहिए जिसमें क्लोजर और एसोसिएटिव प्रॉपर्टी बिलोंग करनी चाहिए। ये मल्टीप्लिकेशन के रिस्पेक्ट में था, ठीक है। अब इसके बाद जो होता है थर्ड जो प्रॉपर्टी आती है कि वो डिस्ट्रीब्यूशन लॉ क्या करना, होल्ड करना चाहिए। That's mean अगर A into B plus C दे रखा है तो क्या होना चाहिए, A B plus B C, ठीक है। तो डिस्ट्रीब्यूशन लॉ जब ये तीनों प्रॉपर्टी सोल्व करेंगे तो उसके हिसाब से रिंग बताएंगे, ठीक है। अब जैसे यूनिटी रिंग है, ठीक है, यूनिटी रिंग क्या होता है कि जिसमें क्या होगा आइडेंटिटी एलिमेंट होगा, ठीक है। कम्यूटेटिव मीन्स रिंग जिसमें क्या होगा कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी बिलोंग कर रही होगी, जैसे क्यू एडिशन और रिस्पेक्ट मल्टीप्लिकेशन रिस्पेक्ट में है, ठीक है। एक बुलियन रिंग है जिसमें क्या होगा कि जो एलिमेंट्स है उसके होंगे आइडेम्पोटेंट होंगे। That's mean क्या होगा कि अगर उसी एलिमेंट को उसी से मल्टीप्लाई करें तो, तो सेम एलिमेंट आना, जैसे A that A dot A equals to क्या है ए, या A square equals to A, जहाँ ए किसमें बिलोंग कर रहा है आर में, रिंग में, ठीक है। तो इसे कहेंगे बुलियन रिंग। आइडेम्पोटेंट होगा तो वो कहलाएगा बुलियन रिंग, ओके। अब इसके बाद है डिवीजर ऑफ जीरो और विदाउट जीरो डिवीजर, ठीक है। तो डिवीजर ऑफ जीरो क्या होता है, without divisor, without zero divisor क्या होता है। देखिए अगर तुम आपके पास A B equals to zero आ रहा है, ठीक है, और उसमें क्या है बी इक्वल्स टू भी जीरो आ रहा है, ए और बी दोनों क्या है जीरो नहीं है, तो ये डिवीजर ऑफ जीरो कहलाएगा। अगर दोनों जीरो हैं तो विदाउट जीरो डिवीजर कहलाएगा, ठीक है। इतना सा डिफरेंस है। तो क्या होता है, अब डेफिनेशन के हिसाब से देखते हैं कि the non non zero element A और बी ऑफ अ रिंग, ठीक है, किसी रिंग का क्या है नॉन जीरो एलिमेंट है ए और बी, तो जीरो डिवीजर कब कहलाएगा, जब ए बी बराबर क्या हो जाएगा जीरो।
ठीक है, या बी इक्वल्स टू क्या हो जाएगा जीरो। अब दूसरा भी इसी यही है, A B equals to zero होना चाहिए, ठीक है, आर इज़ नॉट जीरो, इसमें क्या बोल रहे थे, ए बी इक्वल्स टू भी जीरो होगा, ठीक है। अब है इंटीग्रल डोमेन। इंटीग्रल डोमेन के लिए दो मैंने डेफिनेशन लिखी हुई है, ठीक है, होने को दोनों सेम चीज़ है। जैसे पहले वाले में है कि कम्यूटेटिव हो, यूनिटी हो, विदाउट जीरो डिवीजर हो। अब इसमें दूसरे में भी वही लिखा है मैंने, मीन्स रिंग एडिशन के रिस्पेक्ट में एबिलियन हो, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ होल्ड कर रहा हो या जीरो डिवीजर से फ्री हो, है ना। कहीं कहीं पे आपको क्या कहते हैं, जो यूनिटी है ना, किसी बुक में आपको यूनिटी नहीं दिख सकता है, ठीक है, कोई कोई ऑथर्स जो है उसको प्रिस्क्राइब नहीं करते हैं तो यूनिटी नहीं होगा आपको, ठीक है। तो वैसे ही तीनों क्या होने चाहिए, लॉ होल्ड करेंगे तो वो कहलाएगा इंटीग्रल डोमेन, ठीक है। अब इसमें कुछ एग्जाम्पल्स हैं, जैसे कि ring of integral integers is a integral domain, ठीक है। The ring of real number is an integral domain. Real number का जो रिंग है, इंटीजर्स का रिंग है, वो क्या होगा, इंटीग्रल डोमेन होगा। जैसे A plus B root two है, वो भी क्या होगा, एक इंटीग्रल डोमेन होगा, ठीक है। तो इसके बाद जो नेक्स्ट आता है वो आता है हमारा फील्ड। फील्ड क्या होता है कि उसमें भी सेम टू सेम है, आर्बिट्रेरी एलिमेंट्स होने चाहिए और जो कंडीशंस अप्लाई होनी चाहिए वो है कि एडिशन के रिस्पेक्ट में एबिलियन और मल्टीप्लिकेशन के रिस्पेक्ट में एबिलियन होना चाहिए, जहाँ आर जीरो है नॉन जीरो एलिमेंट है, ठीक है। आर जीरो क्या होता है, नॉन जीरो एलिमेंट होता है। तो एडिशन के रिस्पेक्ट में और मल्टीप्लिकेशन के रिस्पेक्ट में ये चीज़ कॉमन होती है कि यहाँ पे कम्यूटेटिव लॉ फॉलो होना चाहिए, ठीक है। डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ होल्ड होना चाहिए। डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ बताया था ना, A plus A into B plus C equals to क्या होता है, A B plus B C, ठीक है। तो ये प्रॉपर्टी भी क्या अप्लाई होनी चाहिए, तो इसे कहेंगे हम फील्ड। बाद में जो है मैंने तीनों का एक चार्ट बना रखा है, आपको इजीली समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो इसके बाद जो आया हमारा नेक्स्ट है थ्योरम्स। इसमें थ्योरम्स क्या होते हैं कि अगर एक रिंग है, ठीक है, a ring with zero divisor if commutative law hold, ठीक है। फील्ड क्या कहते हैं, फील्ड क्या होना चाहिए, इंटीग्रल डोमेन होना चाहिए फाइन, लेकिन हर इंटीग्रल डोमेन नेसेसरी नहीं होता कि फील्ड हो, ओके। अब फाइनाइट इंटीग्रल डोमेन भी क्या होता है, फील्ड होता है। फिर finite commutative ring with without zero divisor is a field. फिर कॉम्प्लेक्स नंबर्स क्या होता है, इंटीग्रल डोमेन होता है। अब ये मैंने आगे बताया ना, integral domain is not necessary a field, ठीक है। लेकिन क्या होता है, फील्ड क्या होता है, इंटीग्रल डोमेन होता है। अब इसके साथ कुछ है कि जैसे अगर आपके पास सेट इस तरह के दिए हों, I plus zero real number plus multiplication और एडिशन, ठीक है, रेशनल नंबर और कॉम्प्लेक्स नंबर मल्टीप्लिकेशन एडिशन के रिस्पेक्ट में क्या कहलाते हैं, ये फील्ड कहलाता है, ठीक है। अगर इस तरह से सेट हो तो क्या कहलाते हैं, फील्ड। अब मैंने बताया था ना चार्ट बनाया है, देखिए इसमें मैंने तीनों बता दिए, रिंग, इंटीग्रल डोमेन और फील्ड, कन्फ्यूजन ना हो करके। तो रिंग में क्या होता है कि आर प्लस क्या होता है, एडिशन के रिस्पेक्ट में एबिलियन होता है, डोमेन भी एबिलियन होता है और फील्ड भी एबिलियन होता है, ठीक है। मल्टीप्लिकेशन के रिस्पेक्ट में तीनों एसोसिएटिव होंगे, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ तीनों में होल्ड करेगा, लेकिन मल्टीप्लिकेशन क्या होगा, कम्यूटेटिव किसमें होगा, डोमेन और फील्ड में, ठीक है। यूनिटी किसमें होगी, यूनिटी होगी आपके डोमेन और फील्ड में, ठीक है। अब मल्टीप्लिकेशन इनवर्स किसमें आता है, फील्ड में आता है, ना कि रिंग और इंटीग्रल डोमेन, ठीक है। अब जो रिंग है उसमें क्या होता है, जीरो डिवीजर हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, लेकिन इंटीग्रल डोमेन और फील्ड में ये जीरो डिवीजर नहीं होते, तो does not possess proper zero divisor, okay. तो ये जो चार्ट है इसमें आपको इजीली समझ में आ जाएगा कि रिंग, इंटीग्रल डोमेन और फील्ड क्या चीज़ होते हैं, इसमें क्या क्या टर्म यूज हो सकते हैं और किस तरह से आप बता सकते हो कि कौन रिंग है, कौन इंटीग्रल डोमेन और कौन field. Okay, thank you.